बिसमिल्लायरमारारहीम असलावलेकूम दोस्तों मेरे नाम है तोसीफ इजाज और आम देख रहे हैं दैजी नोट्स टीप चैनल तो सफ्टेर इंजिनेरिंग पार्ट्टू के नोट्स तो है वह कंटीनिव है और आज हम लेक्ट्चर नमबर सिक्स में सीखेंगे बात करेंग इस है अरखिटेक्ट्ट्र डीसाइऑ उसके बाद हम लाइलयेवल डीजैई करते हैं झतीम हम टीटीजीन गैबल ऍवर्ट्थेर आश्यों होते हैं अपने सोफवेर की जाने में तो यहां पर इंट्रोडक्षन शुरू करने से पिल आप कर रिग्वेस्क्वाब te तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइगन को जरूर दबाएगा ठीक है तो गाइस शुरू करते हैं सोफ़वेर डीजाइन से ठीक है so it is a stage of transformation in decomposition where requirements are converted into the form of design या shape ठीक है उनके टास्स जो है वो परफॉर्म है ठीक है तो यहां पर देखते हैं कि सब्सक्राइब करते हैं तो आपको पता चल जाता है कि मैंने किस तरह जो है user को functions के साथ जो है interaction करनी है इसी तरह admin का functions के साथ इसी तरह इंट्रेक्शन करनी है किस तरह admin जो है functions को manage करेगा और किस तरह user उसको देखेगा ठीक है तो इस सारे process का हम pre process करते हैं मतलब pre designing करते हैं designing कर लेते हैं तो हमें पता चल जाता है कि क्या कह यहां पर होना है क्या क्या यहां पर हो राइटीक है तो यहां पर काई हम तीन तरह से architecture जो है वो अपनाते हैं तो सबसे पहला क्या है architecture design हम करते हैं पहले ठीक है तो architecture design में क्या होता है कि it provide an abstract view या detail about the system आपका जो system है उसके बारे में आप एक abstract view जो है वो दिखाते हैं जिस तरह हमारे पास use case model है तो वहां पर क्या होता है कि abstract view आपको दिखाई दे रहा होता है जिसमें आपको पता चलता है कि कौन से हमारे पास end user है कौन सा अपने admin section कौन सा है और इसी तरह कौन से use cases है मतलब कौन से functionality हमारे system में मौझूद है ठीक है तो यहां पर क्या होता है कि this design identify the components and modules of the system and the interaction among them ठीक है तो यहां पर क्या होता है कि जब आप एक application कोलते हैं तो application में सबसे पहले login form आता है उसके बाद आपको login करने के बाद आपको सारा system दिकाई दे रहा होता है तो उसके बाद आप किसी भी function को click करेंगे तो आपको कोई ना कोई task प्रफॉर्म होके दिकाई देगा ठीक है तो यहां पर क्या करते है इस design identify the components and module of the system ठीक है तो यहां पर क्या है कि this design help the software developer to create an idea about the system ठीक है तो इस design से basically क्या होता है कि आपका idea जो है वो clear हो जाता है कि किस तरह हमारा software जो है वो काम करेंगे broad view आपको दिकाई देती है ठीक है उसके बाद guys हम क्या करते है high level design करते है तो guys high level design में क्या होता है तो guys जितने भी functionalities आपने जो है वो लेके है मतलब पहले जो है आपने broad view लेका है पहले आपने कहा कि आपको registration करनी पड़ेगी उसके बाद आपको login करने पड़ेगा उसके बाद आप functionality को use करेंगे तो अब यहाँ पर क्या होता है कि अब यहाँ पर आपको मजीद उन modules को जो आपने collect की है उन modules को आपने मजीद collaborate करना है उसको मजीद explore करना है ठीक है तो यहाँ पर क्या है कि the components and modules of the system are further divided and explain in detail ठीक है तो guys यहाँ पर जो आपने functions जो है वो बताय है यह मतलब कि G है SWB ठीक है यह मैंने वैसे ही नाम दिये है suppose कि यहाँ पर create account है यहाँ पर login है यहाँ पर बाकी सारे functions है अब login में क्या होना चाहिए तो उसको हम मजीद collaborate कर लेते हैं मजीद explore कर लेते हैं यहाँ पर registration में कौन से चीज़े होनी चाहिए तो उसको मजीद explore कर लेते हैं कि आपको username देना पड़ेगा email देना पड़ेगा ठीक है उसके बाद password जो है दो दफादेना पड़ेगा ठीक है यहाँ पर आप मुक्तलिफ number भी आप मांग सकते हैं तो यहाँ पर high level design में हम क्या करते हैं कि मजीद उस module को मजीद collaborate करते हैं मजीद explore करते हैं ठीक है आपको समझ में आ गई होगी कि high level design क्या है ठीक है यहाँ पर आगे पड़ते हैं कि this design breaks down the components and modules into the sub component ठीक है sub components आप बना रेते हैं some action जो है आप बना रेते हैं कर लेते हैं उसको आप मजीद जो है extend कर लेते हैं ठीक है so interaction among the components of modules is also depicted ठीक है so simple सी बात है जिस तरह मैंने आपको बता दिया कि सारे modules को आपने मजीद collaborate करने है मजीद explore करने है तो this design focuses on how the system along with all the components can be implemented in the form of modules ठीक है in a form of modules आप यह दिखाते है किस तरह modules काम कर रही है और modules के अंदर सब modules सब components वो किस तरह काम कर रही है ठीक है तो guys in high level design के बाद हम करते हैं detail design ठीक है जो कि in a form of हमारे पास detail design होते है जो हमारे पास जितने भी diagram है ठीक है ERD हम बनाते है ठीक है अपने जो हमारे पास data base है उसका structure जो है वो दिखाने के लिए हमें ERD बना देते हैं तो यहां पे इसको हम क्या केते है detail design केते है ठीक है so यहां पे guys detail design में हम क्या करते है क्या करते है it focuses on the implementation part ठीक है implementation part यहां पे हमने functions को देखना है कि कोन कोन से functions यहां पे किस किस तरह से काम कर रहे है किस किस module ने क्या क्या function जो है वो perform करना है ठीक है so it defines the logical structure of each module logical structure मतलब paper board पे हम drag कर लेते हैं कि मतलब जो diagram है तो वो basically हमें यही बताते है जिसके activity diagram है तो वो हमें बताता है application में आप enter होंगे उसके बाद यहां पे आएंगे उसके बाद यहां पे आएंगे उसके बाद यहां पे आएंगे और last में आप अपने goals को achieve कर लेंगे तो इसको detailed design कहां जाएगा ठीक है it also defines the interfaces of modules ठीक है to communicate with each other ठीक है तो guys जो हमारे पास modules होते है जो suppose की जा आपने पेले आप आए आपने registration की ठीक है तो registration के फोरण बाद आपको directly जो है मतलब main page पे ले जाये जाता है ठीक है उसके बाद main page पे आप किसी भी task को आप click करते हैं तो आप मजीद उसमें आपको जो है अपना milestone जो है आप इचीव कर लेते हैं तो यहाँ पे guys क्या होता है जो activity diagram है तो activity diagram में आपको सारा process जो आपके application का है तो वो आपको दिकाई दिकाई देता है आपको आपको दिकाई जाता है तो यहाँ पे guys इसको हम कहते है detail design ठीक है so guys आज के लिए बस इतना ही मिलते है नई वीडियो के साथ भी इस वीडियो को like and channel को subscribe करना अल्लाहाफेज